हेलो students, मैं हूं रामस्वरूप जानी और आप देख रहे हैं आपका study channel R S academy. तो students, video की सेशन में मैं आज बात करने वाला हूं most important one word class number two. First class का अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या वीडियो के एंड में आपको यहाँ पे एंड स्क्रीन के रूप में वीडियो मिलेंगे, उनमें एक वीडियो ये भी होगा most important one word part one का। तो students वो वीडियो जरूर से देख लीजिएगा। और आज का जो वीडियो students मोस्टली ये जो मैंने सीरीज स्टार्ट करवाई है, इसमें मैं वही वन वर्ड आपको करवाने वाला हूँ जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो students मैं कुछ नहीं जानता, इस video में जितने भी मैं आपको वन वर्ड करवाने वाला हूँ वो आपको वन वर्ड याद हो जाने चाहिए। कोशिश करूँगा कि मैं आपको वीडियो के साथ साथ याद करवा दूँ कुछ ट्रिक्स के द्वारा, या मैं उनको रिपीट कर दूंगा, कैसे भी करके याद करने की कोशिश करेंगे। और जब तक याद नहीं होता students उनको वीडियो को छोड़ना नहीं है। आप मतलब pdf है उसको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसको डाउनलोड करके याद करिए, रफ पेपर पे लिख के याद करिए, बट याद जरूर करना है क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं आपको वन वर्ड वीडियो में करवाने वाला हूँ। तो students यदि पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को subscribe करके bail icon को press कर लीजिएगा, और ताकि उससे आपको नए वीडियो का notification मिल सके। तो चलिए students शुरू करते हैं आज का इंपॉर्टेंट वन वर्ड की pdf का जो वीडियो है उसको। तो देखते हैं पहला वन वर्ड आपकी स्क्रीन पर ये रहा। तो students देखिए बात करने वाले हैं वन वर्ड की, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वन वर्ड मैं आज आपको करवाने वाला हूँ। उसमें देखिए सबसे पहले मैं बात करता हूँ, सबसे पहला वन वर्ड आपका study of ocean and their phenomenon. तो इसका मतलब होता है students ओशियन की जो स्टडी है उसके बारे में अध्ययन करना, स्टडी करना, अध्ययन करना और उनकी घटनाओं का अध्ययन करना। तो उसको किस श्रेणी में रखा जाता है स्टडी के, तो वहाँ पे लिखा है स्टूडेंट ओशियनोग्राफी यानी समुद्र विज्ञान के बारे में। तो students ओशियन से याद आपको आ जाएगा ओशियनोग्राफी, मतलब इसको आप एक दूसरे के साथ रिलेट कर लीजिए तो आपको ये वन वर्ड याद रह जाएगा, समुद्र विज्ञान जिसे कहा जाता है। उसके बाद में बात करते हैं नेक्स्ट वन वर्ड की। नेक्स्ट वन वर्ड है students स्टडी ऑफ लॉ, मतलब कानून का अध्ययन, उसको वर्ड बोलेंगे तो उसको क्या बोलेंगे students, उसको बोलेंगे nomology, N O M O L O G Y, nomology यानी विधि विज्ञान उसे कहा जाता है। तो नोमो students इसके आगे लगा लीजिए नोमोलॉजी, ठीक है, law of study of law को नोमोलॉजी के नाम से जाना जाता है, जिसे विधि विज्ञान भी कहा जाता है। उसके बाद में बात करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वन वर्ड की। नेक्स्ट वन वर्ड स्टूडेंट देखिए study of fossil, fossils, study of fossils मतलब हो गया students जो मतलब जीवाश्म वगैरह होते हैं उनका अध्ययन किस श्रेणी में किया जाता है। तो उसको अपन अगर स्टूडेंट वन वर्ड में कन्वर्ट करें तो हो जाएगा students palaeontology, P A L E N T O L O G Y, यानी जीवाश्म विज्ञान के बारे में अपन यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे काफ़ी सारे क्वेश्चन पहले भी पूछे गए हैं आपको और फिर से पूछे जा सकते हैं, तो इसको ध्यान से देखिएगा students, याद कर लीजिएगा। उसके बाद में स्टूडेंट नेक्स्ट है study of ancient thing like tombs, buried towns आदि। तो students यहाँ पे बात करें मतलब जो पुराने पुरातत्व विभाग होता है उनका अगर अपन कहीं अध्ययन करने जाते हैं, पुरानी जो प्राचीन काल की वस्तुएं उनके बारे में अगर अध्ययन करना चाहते हैं तो कौन सी विज्ञान के अंतर्गत उसको लिया जाता है। तो यहाँ पर देखिए students यहाँ पे आपको वन वर्ड दिया गया वो है students archaeology, A R C S A E O L O G Y, जिसे अपन कहते हैं पुरातत्व विज्ञान या पुरातत्व विभाग, जिस विभाग की अगर बात करें तो। उसके बाद में बात करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वन वर्ड की। नेक्स्ट वन वर्ड आपकी स्क्रीन पर ये रहा, strong desire of for food wealth. Strong desire यानी काफ़ी ज़्यादा इच्छा हो रही है फूड की, खाने की, तो उसको क्या कहा जाएगा? उसके लिए देखिए स्टूडेंट्स ग्रिड यानी लालच, G R double E D greed लालच या लोभ जिसको अपन कहा कह सकते हैं। उसके बाद में बात करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट की वन वर्ड की। नेक्स्ट वन वर्ड काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला स्टूडेंट देखिए, strong dislike between two persons. Strongly काफ़ी यानी मजबूती के साथ किसी को अगर अपन ना पसंद करें, डिसलाइक करें, तो उसे क्या कहा जाएगा? स्टूडेंट्स को कहा जाएगा घृणा। तो इसको देखिए स्टूडेंट्स वन वर्ड में तो अगर काउंट करें तो हो जाएगा student antipathy, A N T I P A T H Y, antipathy यानी घृणा के भाव से उसको देखना या उन दोनों के बीच में घृणा होना, मतलब बहुत ही स्ट्रांगली डिसलाइक उसको वो करता है। उसके बाद में बात करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट की। नेक्स्ट वन वर्ड आपका stream flowing into another big river. Stream flowing into another big river, यहाँ पे अगर बात की जाए कोई दूसरी नदी एक नदी के साथ आके मिल रही है और स्ट्रीम फ्लोइंग कर रही है तो दूसरी नदी के साथ मिलेगी तो उसको अपन कह देंगे स्टूडेंट सहायक नदी उसकी, और इसको कहेंगे tributary, T R I B U T A R Y, tributary, T R I B U T A R Y, जिसे अपन सहायक नदी उसकी कह सकते हैं। उसके बाद में बात करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वन वर्ड की। नेक्स्ट वन वर्ड देखिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा, stealing from the writing of others. कोई दूसरा लिख रहा है और उसने आपने उसके वर्ड को चुरा लिया तो उसको अपन कहेंगे stealing from the writing of others. दूसरे के द्वारा लिखी गई कोई बुक थी उसके आपने वर्ड चुरा लिए, शब्द चुरा लिए, तो उसे क्या कहेंगे स्टूडेंट्स? काफ़ी इंपॉर्टेंट वन वर्ड है ये, ध्यान दीजिएगा। और उसे कहेंगे अपने साहित्यिक चोरी यानी plagiarism, P L A G I A R M S, यानी साहित्यिक चोरी वहाँ पे उसको माना जाएगा। ये उसका वन वर्ड हो गया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, ध्यान से देख लीजिएगा। उसके बाद में बात करते हैं नेक्स्ट वन वर्ड की, statement that is obviously true. एक ऐसा स्टेटमेंट जो बिल्कुल सही हो उसको क्या कहा जाएगा? तो स्टूडेंट उसको कहा जाएगा platitude, P L A T I T U D, platitude यानी सामान्य युक्ति। सामान्य युक्ति मतलब बिल्कुल उचित हो उसके लिए। तो statement that is obviously true, अगर वो स्टेटमेंट सही है तो उसको अपन सामान्य युक्ति के श्रेणी में ले सकते हैं, काउंट कर सकते हैं। तो P L A T I T U D E, तो ये आपका वन वर्ड हो गया statement that is obviously true का। नेक्स्ट बात करते हैं students, that which can be easily believed, जिस पर बिल्कुल आसानी से विश्वास किया जा सके, तो उसको क्या कहेंगे स्टूडेंट? उसको कहेंगे credible, C R E D I B L E, credible यानी जो विश्वसनीय हो, जिस पे विश्वास किया जा सके। तो that which can easily believed, जिस पर आसानी से विश्वास किया जाएगा उसको कह सकते हैं हम क्रेडिबल। उसके बाद में बात करते हैं नेक्स्ट वन वर्ड की। नेक्स्ट वन वर्ड आपकी स्क्रीन पर है, that which can not be put out और एग्जीक्यूस्ड, यानी अगर ऐसा व्यक्ति जिसे can not be put out, उसको बाहर नहीं रख सकते, जिससे मतलब क्या कर नहीं कर सकते, जिसे बुझाया नहीं जा सके, जिसे मतलब बाहर नहीं रखा जा सकते, तो एक्सटिंग्विश यानी E X T I G U I S H E D, इसको क्या कहेंगे वन वर्ड में अगर इसको कन्वर्ट करें तो क्या कहेंगे? तो स्टूडेंट देखिए इसको अपन अगर कन्वर्ट करेंगे वन वर्ड में तो वो आपका निकल आएगा। स्टूडेंट देखिए इसको दो पार्ट में तोड़ दीजिए, एक आप इंटेक्स में तोड़ दीजिए याद करने के लिए, एक I N G में इंटेक्सिंग और फिर U I S H A B L E inextinguishable यानी जिसे बुझाया नहीं जा सके। I N E X T inext, I N G inexting, I N E X T I N G, उसके बाद में आगे वाले पार्ट को याद कर लीजिए U I S H A B L E, तो ये आपका हो जाएगा जिसे बुझाया नहीं जा सके, जिसको बाहर पुट नहीं किया जा सके उसे। तो ये आपका वन वर्ड हो गया, काफ़ी अच्छा वन वर्ड है ये, ध्यान रखिएगा। उसके बाद में that which can not be satisfy, student ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट वन वर्ड है, जिसे सेटिस्फाई नहीं किया जा सकता, जिसे संतुष्ट नहीं किया जा सकता उसे क्या कहेंगे? उसको, उसके लिए वन वर्ड की बात करें तो वो क्या आएगा स्टूडेंट्स, वो आएगा instabile, I N S A T I A B L, instable यानी अतृप्त किया है, वो तृप्त नहीं है, मतलब संतृप्त नहीं है, सेटिस्फाई नहीं है। तो instable I N S A T I, उसके बाद में एबल उसके आगे जोड़ दीजिए तो टुकड़ों में इसको याद कर लीजिए, instable I N S A T I A B L E यानी अतृप्त वो है उसके लिए। उसके बाद में बात करते हैं नेक्स्ट वन वर्ड की, that which can not be erased और रिमूव्ड, जिसे हटाया नहीं जा सके या इरेज नहीं किया जा सके, मिटाया नहीं जा सके, उसे क्या कहेंगे स्टूडेंट देखिए उसे कहेंगे indelible, I N D E L I B L, indelible यानी एमिट, जिसे मिटाया नहीं जा सके। इंडिलेबल इसको दो पार्ट में तोड़ दीजिए स्टूडेंट देखिए I N D E इंडे और liable L I B L E, indelible यानी जिसे एमिट हो, जिसको मिटाया नहीं जा सके, ठीक है। तो ये आप वन वर्ड याद कर लीजिए, काफ़ी अच्छा वन वर्ड है। उसके बाद में देखिए नेक्स्ट है आपका that which can be easily be curved without breaking, जिसे आसानी से मोड़ा जा सके बिना ब्रेक किए, बिना तोड़े उसको, ठीक है, उसे क्या कहेंगे? तो ऐसा जो वस्तु होगी उसको अपन नाम देंगे फ्लेक्सिबल वस्तु, यानी वो लचीला, उसमें लचीलापन है, फ्लेक्सिबल है वो, ठीक है, तो वो बिना टूटे उसको आसानी से कर्व किया जा सकता है, मोड़ा जा सकता है। उसके बाद में बात करते हैं नेक्स्ट की, that which can not be corrupted, corrupted, that which can not be corrupted, जिसे करप्ट नहीं किया जा सकता, जिसे भ्रष्ट नहीं किया जा सकता, उसे क्या कहेंगे? तो स्टूडेंट इसके लिए वन वर्ड आ जाएगा आपका incorruptible, I double N C O R U C O double R U P T I B L E, incorruptible यानी ईमानदार व्यक्ति है, उसे करप्ट नहीं किया जा सकता, ये आपका वन वर्ड हो गया। उसके बाद में नेक्स्ट है students to escape from hard realities, मतलब ये किया जा रहा है कि to escape from hard realities, R E A L I T I S, इसका मतलब एस्केप करना यानी पलायन कर जाना। कैसे करेंगे उसके लिए, तो वहाँ पे वन वर्ड की बात करें तो इसे क्या कहेंगे, पलायनवाद कहेंगे। तो इसका मतलब हो गया आपका escapism, E S C A P I S M, E S A C A escape P I S M, इसको भी दो पार्ट में तोड़ लीजिए, ई एस सी ए और P I S M. Escapism यानी पलायनवाद जिसको अपन कह सकते हैं, पलायन कर जाना दूसरी जगह के लिए। उसके बाद में बात करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट की। नेक्स्ट आपका वन वर्ड है the system which is observed to progress और रिफॉर्म। अगर ऐसे सिस्टम की बात करें जो observe to do progress, progress करने के लिए और रिफॉर्म करने के लिए अगर है तो उसे क्या कहेंगे, वो हो जाएगा आपका students reformism, R E F O R M I S M, reformism यानी सुधारवाद। जैसे पलायनवाद आया था इसमें पी I S M जुड़ रहा है, ये आप ध्यान रखिएगा, पलायनवाद सुधारवाद, तो इसमें पी I S M जुड़ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया रिफॉर्मिज्म, एम के बाद में I S M और जोड़ दिया, सुधारवाद हो गया ये, तो ये वन वर्ड हो गया। उसके बाद देखिए स्टूडेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट देखिएगा, इसको इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा, याद कर लीजिएगा अभी तुरंत। Temple dedicated to all gods, ऐसा टेम्पल, ऐसा मंदिर जो डेडिकेटेड है सभी गॉड्स के लिए, सभी भगवान के लिए, तो उसे क्या कहेंगे, उसे कहेंगे स्टूडेंट देखिए Pantheon, P A N T H E O N, यानी सर्वेश्वर मंदिर, ऐसा मंदिर जिसमें सभी गॉड्स हैं उनको डेडिकेटेड वो मंदिर है, सभी को समर्पित मंदिर है, तो वहाँ पे उसको अपन कहेंगे सर्वेश्वर मंदिर यानी Pantheon, P A N T H E O N, Pantheon, P A N T H E O N. तो ये स्टूडेंट्स आज मैंने काफ़ी जो इंपॉर्टेंट आपके वन वर्ड थे एक्स ग्रुप के लिए, navy SSR के लिए, वो मैंने आपको हल करवाए, और ये वाई ग्रुप में भी ऐसे सवाल यहाँ से पूछे जाते हैं। तो वन वर्ड जो इंपॉर्टेंट थे मैंने आज करवाया, ऐसा ही ये सीरीज अपनी कंटिन्यू रहेगी। नेक्स्ट वीडियो और आएंगे तो रेगुलर आपको वन वर्ड में करवा रहा हूँ, एंटोनिम्स में करवा रहा हूँ, प्रैक्टिस सेट में आपको करवा रहा हूँ, जीके के कुछ टिप्स मैंने स्टार्ट किए हैं। तो स्टूडेंट्स अगर पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को इस subscribe करके bail icon press कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलेगा regular daily study material. I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ video को लाइक करिए, कमेंट करिए वीडियो आपको कैसा लगा और कितने आपने इसमें वन, वन वर्ड याद कर लिए, और अपने दोस्तों के पास ज़रूर से शेयर करिए पूरे के पूरे वीडियो को। तो students मिलते हो एक नए प्रैक्टिस सेट में आपसे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।